नमस्कार, मैं हूं ललित। बंसल न्यूज की खास पेशकश लक्ष्य में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप भी अपने करियर को सुनिश्चित करना चाहते हैं तो ये कार्यक्रम आपके लिए बेहद काम का है, क्योंकि हमारे इस प्रोग्राम में एक्सपर्ट्स आपका मार्गदर्शन करेंगे और बनेंगे लक्ष्य हासिल करने में आपके मददगार। हमारे खास कार्यक्रम लक्ष्य में हम उन लोगों से आपको रूबरू कराते हैं जो शिक्षा के लिए बेहतर काम कर रहे हैं, छात्रों के मन में करियर को लेकर उठने वाले सवालों का बेबाकी के साथ जवाब देते हैं और कैसे शिक्षा का स्तर आगे बढ़ सके इसके लिए लगातार कोशिशें कर रहे हैं। और लक्ष्य की इस खास पेशकश में हमारे साथ विदिशा से सतेंद्र धाकड़ जी मौजूद हैं, जो सुपर रैंकर्स कोचिंग क्लासेस के डायरेक्टर हैं और सुपर रैंकर्स कोचिंग क्लासेस की स्टूडेंट मुस्कान साहू भी हमारे साथ मौजूद हैं। आप दोनों का ही बहुत बहुत स्वागत करते हैं बंसल न्यूज पर।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
सत्येंद्र जी, शुरुआत करते चर्चा की और शुरुआत आप ही से करना चाहूंगा।
जी।
आप इस नोबल प्रोफेशन में कब से हैं और क्या खास कारण रहा है इस प्रोफेशन में आने का, और अपने बारे में भी कुछ बताइए।
नमस्कार, बंसल न्यूज़ के सभी दर्शकों को मेरा बहुत बहुत नमस्कार। मैं सतेंद्र धाकड़ आपको बताना चाहता हूं सर, मैं एजुकेशन में विगत 10 वर्षों से काम कर रहा हूं। सुपर रैंकर्स विदिशा में 10 वर्षों से लगातार काम कर रही। मैंने अभी तक लगभग चार से पाँच हज़ार बच्चों को पढ़ाने का काम किया है। और चूंकि ये अगर सवाल ये है कि मैं इंजीनियर था, इंजीनियर के बाद मैंने एमबीए भी पढ़ाते पढ़ाते ही किया है, और एजुकेशन को क्यों चुना, पढ़ाने को क्यों चुना, तो उसके पीछे कहीं ना कहीं मेरा बैकग्राउंड आता है, मेरा पारिवारिक परिवेश आता है। मेरे परिवार में मैं जब बहुत पढ़ाई के ज़माने में था, स्कूलिंग में था, तब से ही एक स्कूल मेरे खुद का परिवार में चाचा जी चलाते हैं, वो भी है। और मेरे परिवार में ढेर सारे टीचर गवर्नमेंट में भी, मेरे ताऊ जी भी हैं, मेरे भाई है और चाचा जी भी टीचर हैं, मेरी खुद की वाइफ भी टीचर है। तो अल्टीमेटली एक टीचर टीचरों का माहौल है, तो वो भी कहीं ना कहीं एक ऐसा माहौल बनता है कि जो जिस परिवार में ज़्यादा लोग जिस काम को करते हैं तो अपने आप से वो काम करने में ज़्यादा समर्थता हासिल होती है। इसीलिए मैंने शिक्षक को सुना। और दूसरी आपने एक सवाल पूछा कि इसमें आपने अपने बारे में और बताइए, तो मैं एक इंजीनियर हूँ, इंजीनियर के बाद एक शिक्षक हूँ और किस्मत से पोइट हूँ। गोपाल दास नीरज जी कहते हैं कि मानव होना भाग्य, कवि होना सौभाग्य, तो सौभाग्य से मैं एक कवि भी हूँ।
क्या बात है सर। हम्म,
मध्य भारत प्रांत में राष्ट्रीय मंत्री हूँ कवि संगम में।
बिल्कुल, ये तीन अलग अलग फील्ड है अगर आप देखा जाए। जैसे कि आपने कहा कि आप इंजीनियर भी हैं, पढ़ाते आप केमिस्ट्री हैं और साथ ही साथ आप पोएट्री भी करते हैं।
जी बिल्कुल।
ये तीन अलग अलग चीजों कैसे मैनेज करते हैं सर?
सर ये तो क्या है कि मैंने कहा हॉबीज को जब आप चुनते हैं करियर के लिए तो कोई थकान नहीं होती। ये सारी चीज़ मेरी हॉबी भी है और मेरा प्रोफेशन भी है।
हम्म हम्म हम्म
पोइट्री हॉबी है और उसको मैं प्रोफेशन की तरह भी काम कर रहा हूँ। पढ़ाना भी मेरी हॉबी ही थी, इसीलिए मैं अच्छे से पढ़ा रहा हूँ। आठ आठ दस दस घंटे में पढ़ाता हूँ, लेकिन मुझे कभी कोई थकान महसूस नहीं होती।
हम्म
यानी आप वो काम करिए जिसमें आपको मज़ा आता है, तो निश्चित तौर पे आप वो मैनेज कर लेंगे।
हम्म यानी कि आपको सेटिस्फेक्शन मिलता है, काम वो करना चाहिए जिसमें हमको पूरा सेटिस्फेक्शन मिले, है ना?
बिल्कुल बिल्कुल। जी।
जी आ, मुस्कान जी, मैं आपके पास आना चाहूंगा और आ, पहले तो अपने बारे में बताइए मुस्कान, आ, कौन सी क्लास में हैं आप, आ, का सब्जेक्ट आपके क्या क्या है?
सर मैं Muskan Sahu class twelfth maths की स्टूडेंट्स हूँ एंड मैं government excellence higher secondary school Vidisha में पढ़ती हूँ।
मुस्कान, आ, आ, क्यों लगा आपको कि आपको एक कोचिंग क्लास का सहारा लेना चाहिए? स्कूल में भी आपकी पढ़ाई होती है, कहां पर आपको ये लगा कि आप पढ़ने के लिए थोड़ा सा मार्गदर्शन की जरूरत है?
सर स्कूल में पढ़ाई तो अच्छी होती है, लेकिन कुछ डाउट्स रहते हैं जो स्कूल में क्लियर नहीं हो पाते हैं, जिनके लिए हमें अलग से सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है, जिसके लिए मैंने कोचिंग ज्वाइन की थी।
हम्म हम्म जी, और यही कोचिंग क्यों? कोई खास वजह, कोई आ, आ, आपके फ्रेंड वगैरह जाते थे या फिर कहीं से सुन रखा था आपने?
सर मेरे भैया ने भी इसी कोचिंग से पढ़ाई की है।
सुपर रैंकर से?
यस सर।
जी।
सर जब वो ट्रिकों के बेस से पढ़ते थे तो मुझे बहुत अच्छा लगता था।
हम्म हम्म
फिर भैया को देख के ही मैंने ये कोचिंग ज्वाइन की और यहाँ पे पढ़ाई बहुत अच्छी होती है, इसलिए मैं यहाँ पे कंटिन्यू कर रही हूँ।
हम्म तो जब से आपने यहाँ पर दाखिला लिया, जब से आपने पढ़ने की शुरुआत की, तब से लेकर अब तक आप क्या महसूस कर रही हैं? मतलब आपका जो स्तर है पढ़ाई का वो बड़ा है, आपके डाउट्स क्लियर हुए हैं?
सर पढ़ाई का स्तर बहुत बढ़ा है। पहले थोड़ी वीकनेस फील होती थी, लेकिन अब सर से जब डाउट वगैरह क्लियर किए तो अब ग्रो अप करा।
जी चलिए, मैं आ, आपसे बात करना चाहूँगा सत्येंद्र जी, आपके यहाँ कौन कौन सी स्ट्रीम्स में पढ़ाई होती है, सब्जेक्ट्स क्या क्या हैं और कितनी फैकल्टीज काम करती हैं?
जी जी सर। मैं बताना चाहता हूँ, मैं पूरी डिटेल में आपको एकेडमी के बारे में जानकारी देना चाहता हूँ।
हम्म
राजीव नगर में सुपर रैंकर स्थापित है और वहाँ आठवीं से लेकर के बारहवीं तक के विद्यार्थियों को पढ़वाया जाता है, दोनों ही माध्यम में, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम में। जहाँ बोर्ड बोर्ड तो आठवीं से लेकर बारहवीं तक पढ़ाते ही हैं, इसके साथ साथ में यदि बच्चा जेई और नीट जैसे बड़े एग्जाम्स की तैयारी करना चाहता है तो उस, वो भी बोर्ड के साथ फाउंडेशन के तौर पर पढ़वाया जाता है।
हम्म बहुत जी
और डिपार्टमेंट में देखा जाए तो हर टीचर के सॉरी हर सब्जेक्ट की एवरेज दो दो टीचर अपने पास अवेलेबल है। तो टोटल डिपार्टमेंट में अभी चौदह की स्ट्रेंथ है, चौदह टीचर और मतलब सभी सहयोगी लोग चौदह हैं।
और आ, क्लास में कितने बच्चे आप, आप रख, मतलब क्योंकि ये कहा जाता है कि ज़्यादा बच्चे हो तो पढ़ाने में ज़्यादा मशक्कत होती है और एक एक बच्चे के डाउट्स क्लियर नहीं हो पाते।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी स्ट्रेंथ
क्लास में एवरेज स्ट्रेंथ रहती है सर फिफ्टी स्टूडेंट, पचास बच्चे एक क्लास में।
एक क्लास में बच्चे।
हाँ, और ओवरऑल कोचिंग में जो स्ट्रेंथ रहती है वो हर साल अप्रॉक्स फोर हंड्रेड के आसपास, चार सौ के आसपास बच्चे रहते हैं।
जी और सब पे आप ध्यान दे पाते हैं, क्योंकि ये कहा जाता है कि कई कोचिंग क्लासेस हमने देखी कि वो एंट्रेंस में ही जो है एग्ज़ाम लेते हैं और अच्छी जो अच्छे कैंडिडेट्स होते हैं, जो अच्छे विद्यार्थी होते हैं, उनको ही वो सिलेक्ट करते हैं।
जी।
लेकिन हमने देखा कि कोचिंग की मदद तो वो लेता है ना जिसको पढ़ाई में कमज़ोर जो होता है और उसको ज़रूरत होती है हेल्प की।
जो कमज़ोर होता है।
तो ऐसे में आपके यहाँ किस तरह के बच्चे आते हैं, उनके स्तर को देखते हुए आप उनको पढ़ाते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल। हमारे यहाँ कोई एंट्रेंस की व्यवस्था नहीं है सर।
हम्म।
हमारे यहाँ बेसिक से बेसिक और एकदम कमज़ोर से कमज़ोर बच्चा भी आता है और टॉपर से टॉपर भी। टॉपर आता है, इसका एग्जाम्पल तो मुस्कान एकदम पास में ही बैठी हुई है, ये एक्सीलेंस की टेंथ टॉपर है और ट्वेल्थ में भी अप्रोक्स जिस दिन रिजल्ट आएगा तो आप देखेंगे कि लगभग 90 के आसपास इसका परसेंटेज आने वाला है।
हम्म। क्या बात है।
तो ये तो ये सिद्ध करता है कि टॉपर बच्चे हमारे तक पहुंचते हैं, और लेकिन छोटे यानी बहुत कमज़ोर से कमज़ोर बच्चे, ऐसे बच्चे जो एक एक साल फेल भी कहीं दूसरी कोचिंग में हो जाते हैं, वो भी मेरे यहाँ एडमिशन्स लेते हैं।
हम्म।
और उन पर काम ऐसे किया जाता है कि पहले उनकी स्ट्रेंथ को देखते हैं, वो किस लेवल के हैं, उनके मुताबिक उनको तैयार किया जाता है।
हम्म।
हमें मालूम है कि कमज़ोर बच्चा बहुत हायर स्टडी नहीं कर सकता, वो ज़्यादा होमवर्क नहीं कर सकता, तो उसको इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पहले अलग से पढ़ाया जाता है ताकि कम से कम वो एक एवरेज स्ट्रेंथ पर आए, फिर उसे थोड़ा सा मजबूत हो, फिर और अच्छा हो।
मूड क्या रहता है? मतलब हमने देखा कि बीच में जब कोरोना काल चल रहा था उस वक्त ऑनलाइन बड़ा ज़बरदस्त चल रहा था, लेकिन उसके बाद हमने देखा ऑनलाइन से बेहद हेल्प मिलती थी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
आज भी बच्चे ऑनलाइन की भी मदद लेते हैं। तो आपके यहाँ क्या दोनों ही मोड से पढ़ाया जाता है जो नहीं आ फिजिकली आ सके?
बिल्कुल। मेरे यहाँ दोनों मोड, बिल्कुल दोनों मोड है मेरे यहाँ, लेकिन दोनों मोड में से ऑफलाइन की तो फीस लगती है, ऑनलाइन की कोई फीस नहीं है।
हम्म। हम्म।
ऑनलाइन मैं ये इसीलिए बना के रखा हूँ कि जैसे क्लास में मैंने लेक्चर लिया और कुछ बच्चों का कुछ छूट गया तो वो लेक्चर या इम्पोर्टेंट टॉपिक्स मैं अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर देता हूँ, या आप मेरी कोचिंग का खुद का ऐप है उस पर अपलोड कर देता हूँ, पर उसकी लिंक अपन बच्चों को डाल देते हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी।
तो उससे फ़ायदा ये रहता है कि बच्चे यदि किसी का कुछ छूट गया या रिवीजन करना है तो उनको वो हेल्प वहाँ से मिल जाती है। मैं यही कहूँगा कि ऑनलाइन बुरी चीज़ नहीं है, लेकिन ऑनलाइन सब कुछ भी नहीं है। आ, बिल्कुल
सब कुछ नहीं है, जो सामने रहकर जिस डाउट ज़्यादा क्लियर कराया जा सकता है,
पढ़ाया जा सकता है, वो ऑनलाइन में संभव नहीं है।
संभव नहीं। मुस्कान, आप आपसे पूछना चाहूंगा कि आपके पढ़ाई का तरीका क्या है, कैसे पढ़ती हैं? क्योंकि कई स्टूडेंट जो इस प्रोग्राम को देख रहे हैं वो जानना चाहेंगे कि एक टॉपर स्टूडेंट कैसी पढ़ती हैं, कोचिंग क्लास की किस तरह से उनको मदद मिलती है, घर पर क्या टाइम जो है आप किस तरह से मैनेज करती हैं पढ़ाई का?
सर सर मैंने एक टू डू टेबल बनाई है।
हम्म।
मैं स्कूल भी रेगुलर अटेंड करती हूँ और कोचिंग्स भी रेगुलर अटेंड करती हूँ। उसके अलावा घर पे सेल्फ स्टडी करती हूँ। तो मैं कोचिंग में परफेक्ट टाइम देती हूँ और पूरे लेक्चर वगैरह को ध्यान से सुनती हूँ। उसके बाद स्कूल में जो लेक्चर होते हैं उन पे भी पूरा कंसंट्रेट रहता है। उसके बाद घर पे जो टाइम मिलता है उसमें मैं कोचिंग और स्कूल का होमवर्क करती हूँ और उसके अलावा अपनी सेल्फ स्टडी करती हूँ। जो सब्जेक्ट टफ लगता है उसको ज़्यादा टाइम टाइम देती हूँ और जो इजी है उसको थोड़ा कम देती हूँ। रिवीजन वाले सब्जेक्ट में सुबह पढ़ती हूँ और मैथ्स जैसे कभी कभी बोर हो जाते हैं हम तो मैथ्स जैसे सब्जेक्ट को रात में पढ़ती हूँ जिससे कि दिक्कत नहीं आती और पढ़ाई भी अच्छे से हो जाती है और नींद भी नहीं आती।
नहीं तो कभी ऐसा कोई प्रेशर महसूस होता है या पेरेंट्स की तरफ से जो कहते हैं हम कि पढ़ाई करो, कंपटीशन ज़बरदस्त है, एक स्ट्रेस जो महसूस होता है बच्चों को, आजकल कंपटीशन का युग है, क्या आपको लगता है ऐसा कभी कभी कि आ, आ, कम समय है, ज़्यादा पढ़ना है, कंपटीशन में नंबर वन आना है?
यस सर, थोड़ा प्रेशर तो रहता है।
हम्म तो कैसे, मतलब उससे पार कैसे पाते हो, उससे रिलीफ कैसे मिलता है?
सर घर पे बैठ के पहले एक चार्ट वगैरह तैयार करते हैं, अगर उससे भी कुछ नहीं होता है तो कोचिंग या स्कूल में सर को बताते हैं, तो सर हमें कुछ उपाय वगैरह बताते हैं जिनको हम लाइफ में करके देखते हैं, जिससे हमें रिलीफ मिलता है।
हम्म। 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 सत्यन जी, आपके पास भी जो तमाम जो स्टूडेंट्स होते हैं सबके अलग अलग स्तर हैं, उनके घर परिवार का माहौल भी अलग अलग है। किसी के घर में बहुत ज़्यादा प्रेशर दिया जाता है, किसी के यहाँ बिल्कुल भी पढ़ाई पे ध्यान नहीं दिया जाता। तो ऐसे तमाम जब स्टूडेंट्स आपके पास आते हैं, कई बार ऐसा होता होगा कि बच्चे बताते होंगे कि आ, मुझे घर पे इस तरह की प्रॉब्लम्स है, समस्याएं हैं, तो उनको सॉल्व कैसे करते हैं आप?
सर एक्चुअली में मैं तो अपनी कोचिंग में इस चीज़ के लिए फेमस हूँ कि टीचर के साथ साथ मुझे पर्सनल प्रॉब्लम सॉल्वर मना बनाया गया है। इवन जैसे घर में बच्चों को प्रेशर है तो वो सबसे पहले मेरे से पर्सनली आके शेयर करते हैं, और जब शेयर करते हैं तो मैं उनको फैमिली मेम्बर बन के उनकी बातें सुनता हूँ और फैमिली मेम्बर बन के ही उनका सॉल्यूशन बताता हूँ। मैंने बच्चों को और पेरेंट्स को दोनों को अपनी कोचिंग में एडमिशन दिया हुआ है, ये आप ये मानिए। जैसे मुझे लगता है कि बच्चे को प्रॉब्लम है तो सीधे मैं उनके पेरेंट्स को बुला लेता हूँ, या कभी-कभी बच्चा यदि उद्दंडता कर रहा है तो भी पेरेंट्स को बुलाते हैं। और कभी-कभी ये लगता है कि बच्चे कहीं नर्वस है या कहीं बहुत प्रॉब्लम में जा रहा है उस स्तर से, तभी पेरेंट्स को बुला करके समझाया जाता है कि बच्चों को प्रेशर की ज़रूरत नहीं है, इन्हें अच्छी देखभाल की ज़रूरत है, इनको ऊपर भरोसा करने की ज़रूरत है। और बीच-बीच में भगवान की दृष्टि से कवि हूँ तो कविताओं के माध्यम से या मोटिवेशन के माध्यम से और माहौल अच्छा बना रहता है। मेरी कोचिंग में मुझे नहीं लगता कि एक भी बच्चा नर्वस हो सकता है, एक भी बच्चा डिमोटिवेट हो सकता है।
जी, ऐसी पर, ऐसी स्थितियां आती होंगी जब कंप्लीट लगातार पढ़ते पढ़ते बच्चे बोर भी होते हैं, उनको कहीं आ, थोड़ा सा रास्ता चेंज, जिसे हम कहते हैं कि कुछ मजाक हो जाए, कुछ मस्ती हो जाए, कुछ एक्टिविटीज ऐसी हो जाए जिससे कि एक बार फिर पढ़ाई पे पढ़ाई रोचक लगने लग जाए।
बिल्कुल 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 होती है। बिल्कुल बिल्कुल सर, ये संस्थान, मैं तो सभी संस्थान वालों से यही कहूँगा, कोचिंग वालों से भी, इवन स्कूल वालों से भी, कि आप अकेली पढ़ाई और एक अकेले टारगेट लेकर के चलोगे कि नहीं हमारे बच्चे को 90 के अबव लेके जाना है, रोज पढ़ाना है, संडे को टेस्ट लेने, इसके अलावा आपके दिमाग में कोई प्लानिंग नहीं है, इसका मतलब कहीं ना कहीं आप बच्चों के साथ धोखा कर रहे हैं।
हम्म।
क्योंकि पढ़ाना और पढ़ाने के साथ बच्चों की देखभाल करना भी आपकी नैतिक जिम्मेदारी है, और वो कैसे पूरी होती है उसके लिए ज़रूरी है कि जैसे आपने डिसाइड किया कि संडे को टेस्ट होगा, ऐसे ही आप डिसाइड करिए कि एक महीने में ऐसा कौन सा दिन है जिसको अच्छे से सेलिब्रेट कर सकते हैं। हर महीने कुछ न कुछ फेस्टिवल होते ही हैं, चाहे तो अपना राष्ट्रीय फेस्टिवल की बात करें या धार्मिक होते हैं, उनको कन्वर्ट कीजिए, उसमें बच्चों से परफॉर्म करवाइए, बच्चों को मंच दीजिए, तो थोड़ा सा क्या है कि माहौल बनता है, प्लस पढ़ाई का प्रेशर कुछ हद तक ठीक ठाक हो पाता है।
हम्म। ठीक।
और इवेंटफुल पढ़ाइए, ट्रिक्स बेस पर पढ़ाइए, और टारगेट कैसे देते, जैसे मैंने कहा बच्चों को बेटा चार्ट बना के लेके आइए, जिसका सबसे अच्छा चार्ट बनेगा उसको इनाम देंगे।
हम्म। ठीक। हम्म।
तो इससे क्या बच्चों की पढ़ाई भी हो रही है, प्लस उनको एक इवेंट जैसा भी महसूस होता है।
जी।
ठीक, तो टीचर को और बच्चों को लगातार बात करते रहना चाहिए, और कभी भी कोई भी दिक्कत हो तो बच्चों को अपने टीचर से बात करनी चाहिए।
बिल्कुल। मुस्कान, मॉक टेस्ट जैसे कि हम कहते हैं कि आजकल बहुत ज़रूरी है और साइंस के स्टूडेंट्स के लिए तो स्पेशली, तो मॉक टेस्ट आपको हेल्प करते हैं। और क्या कोचिंग क्लास में, स्कूल में तो खैर आपके यहाँ होते ही होंगे, कोचिंग में भी आपको ये तमाम चीज़ें हेल्प होती हैं?
यस सर, मॉक टेस्ट से एग्ज़ाम की तैयारी के लिए बहुत हेल्प होती है। आ, सर हमारे यूनिट वाइज टेस्ट लेते हैं, उसके आ, फिर उसका ऑब्जेक्टिव टेस्ट अलग से और न्यूमेरिकल टेस्ट अलग से होता है, आ, जिससे हमें एग्ज़ाम लिखने के लिए एक टाइमिंग की पता चलता है कि हमें इतने टाइम में ये क्वेश्चन करना ही करना है।
जी। हम्म। हम्म।
और आ, कुछ मॉक टेस्ट में इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मिल जाते हैं जिससे हमारी पढ़ाई और भी आसान हो जाती है और हमें एक निश्चित टाइम में पेपर करने की आ, मिल जाता है।
अच्छा, एक निश्चित समय भी मिल जाता है, मॉक टेस्ट से आपको हेल्प भी मिल जाती है। आ, सर, आप क्या अलग अलग समय पर कोई ऐसी एग्जाम्स रखते हैं आ, क्लास में भी कि ताकि बच्चे का स्तर है वो आपको समय समय पर पता लगते रहे कि कितना बढ़ चुका है बच्चा आगे या कहाँ वीक है, कहाँ समझ में नहीं आ रहा है?
मैं मैं आपको बता दूं, टेस्ट पैटर्न इतना प्यारा है जिसको मैंने डिजाइन किया कि सबसे पहले जैसे आप जो टॉपिक पढ़ा रहे हैं उस टॉपिक का टेस्ट आने वाले संडे को ले लीजिए, यानी जब भी टॉपिक खत्म हो रहा है उसके बाद जो संडे आता है उसका टेस्ट ले लीजिए।
हम्म। हम्म। ठीक। हम्म।
फिर यदि पूरी कंप्लीट यूनिट खत्म होती है तो फिर कंप्लीट यूनिट का टेस्ट ले लीजिए।
ठीक।
जैसे मैं केमिस्ट्री पढ़ाता हूँ, केमिस्ट्री में यदि फिजिकल केमिस्ट्री पूरी खत्म हो रही है तो फिर पूरी फिजिकल केमिस्ट्री का टेस्ट ले लीजिए।
हम्म। हम्म।
इसके बाद ऑर्गेनिक का सेपरेट ले लेते हैं, इनऑर्गेनिक का अलग से ले लेते हैं।
हम्म। हम्म।
और भी जज करना है कि भाई बच्चा दो नंबर में कितना लिखना है, बच्चों को ये नहीं मालूम टू मार्क्स में कितना लिखना है, तो उनको दो दो नंबर के टेस्ट अलग से, जैसे अभी मुस्कान ने बताया मार्क्स वाइज टेस्ट भी मैं ऑर्गेनाइज कराता हूँ।
हम्म।
फोर मार्क्स में कितना लिखना है ये बच्चे तभी सीख पाएंगे जब फोर फोर मार्क्स का आप टेस्ट ऑर्गेनाइज करोगे। ऑब्जेक्टिव अलग से, न्यूमेरिकल अलग से, तो ये बीच बीच में रूटीन है। लगभग ये मान लीजिए एक साल में एक सब्जेक्ट में एवरेज पचास टेस्ट लिए जाते हैं मिनिमम।
जी, यहाँ पर आपको पता चल जाता है कि कहाँ ज्यादा अटेंशन देने की जरूरत है।
बिल्कुल देनी। अगर हमें लगता है कि न्यूमेरिकल में कमजोर है, न्यूमेरिकल में नंबर कम आ रहे हैं, तो न्यूमेरिकल की एक्स्ट्रा क्लास लगा दो।
हम्म।
अगर हमें लगता है कि फोर मार्क्स के क्वेश्चंस में लिखने में बच्चे गड़बड़ कर रहे हैं तो उन्हीं फोर मार्क्स के क्वेश्चंस का एक बार रिवीजन क्लास फिर से लगवाओ और उन्हें बताओ कितना लिखना पड़ता है।
हम्म। बहुत जी, तो धीरे धीरे करके ये तमाम चीज़ें जो समझ में आने लग जाती है। और ख़ास तौर पर जब हम बड़ी क्लास लेते हैं और स्ट्रेंथ ज़्यादा हो तो शायद बच्चों को ये परखने में बहुत मुश्किल होती है कि क्या सर के सामने ये सवाल लेकर जाएं न जाएं, कहीं डांट तो नहीं देंगे सर, बताएंगे कि नहीं बताएंगे।
बिल्कुल सही है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
इस तरह की समस्या आती है कि बच्चे आते हैं बेधड़क आते हैं। मुस्कान, आपसे पूछना चाहूंगा, आप सर के पास चले जाते हैं पूछने के लिए कि सर डांटेंगे नहीं बल्कि इसका सॉल्यूशन देंगे?
बिल्कुल
यस सर, मुझे डाउट होता है तो मैं सर से बेझिझक पूछती हूँ। सर भी कहते हैं कि अगर तुम्हें कुछ डाउट हुआ करे तो तुरंत पूछ लिया करो।
हम्म हम्म
और उसके अलावा सर डाउट क्लास भी लगाते हैं और जैसे कोचिंग की छुट्टी होती है उसके बाद भी अपन रुक के पूछ सकते हैं।
जी हम्म सत्यन जी, आईआईटी, जेईई, ये एक तो इसके बारे में आ, कई लोग आते होंगे आपसे करियर काउंसलिंग के लिए आते होंगे, पूछते होंगे कि क्या करना है, अगर मैथ्स की फील्ड में है तो कैसे करना है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
लेकिन आप इलेवेंथ ट्वेल्थ के साथ आजकल चलन बढ़ गया है कि उसकी भी तैयारी की जाती है, तो क्या ये कहा जाता है कि बेस मजबूत हो तो इनकी जरूरत नहीं है?
बिल्कुल बिल्कुल जी जी।
किस तरह की तैयारियां आप करवाते हैं दोनों ही एग्जाम को लेकर?
मैं आपको बता दूं, जो लोग कोचिंग नहीं पढ़ते उनके काम की भी चीज़ है।
हम्म
इलेवेंथ और ट्वेल्थ के साथ जेई नीट की तैयारी का मतलब सिर्फ इतना सा है कि एक एनसीईआरटी की बुक आती है, यदि आपने उसका डीप स्टडी किया हुआ है, चाहे वो आप स्कूल से करिए या फिर आप कोचिंग के माध्यम से कर लीजिए, यदि आपने उसका कंप्लीट नॉलेज है आपको, तो फिर आपको इसकी अलग से तैयारी की जरूरत नहीं।
हम्म हम्म हम्म
आप स्कूल में कर लीजिए, काफ़ी है, क्योंकि एनसीईआरटी से ही आईआईटी, चाहे तो आईआईटी हो या फिर एमबीबीएस का नीट हो, ये दोनों एग्जाम एनसीईआरटी पैटर्न से आते हैं। लेकिन चूंकि क्या स्कूलों में उतना हो नहीं पाता, ऐसा क्यों नहीं होता, उसके पीछे का कारण ये है कि गवर्नमेंट स्कूल्स में जो है तो आपको भी मालूम है, सबको सब समझते हैं, ढेर सारे काम है टीचरों के पास पढ़ाने के अलावा भी, तो बेचारे उतना नहीं पढ़ा पाते, बच्चे खुद से उतना पढ़ नहीं सकते कि पूरी एनसीईआरटी को सॉल्व कर लें, इसीलिए उन्हें कोचिंग्स की जरूरत पड़ती है।
हम्म हम्म हम्म
और कोचिंग में आएंगे तो कोचिंग में भी दो तरीके का पैटर्न है, आपको बोर्ड ओरिएंटेड पढ़ाना है या फिर आपको जेई नीट ओरिएंटेड पढ़ाना है।
हम्म हम्म जी
यदि बोर्ड ओरिएंटेड पढ़ाना है तो एनसीईआरटी में फिर या जो बुक रहती हैं उनको उस हिसाब से पढ़ाते हैं टीचर कि बोर्ड को ही टारगेट करना, तो उन्हें मालूम रहता है कि पिछले चार साल के पेपरों को अच्छे से सॉल्व कर लीजिए, ऑब्जेक्टिव यहाँ से, मतलब सब कुछ प्री डिफाइन सा ही होता है लगभग। तो टीचरों को क्या ऊपर ऊपर से या लगभग पढ़ा देते हैं, अच्छा परसेंटेज बन जाता है, लेकिन वो बच्चा जेई नीट के लिए तैयार नहीं है। जेई नीट के लिए तैयार होना है तो आपको बोर्ड के पैटर्न से हटके कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, एक एक टॉपिक पर आपको सौ सौ दो सौ दो सौ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस करवाने पड़ेंगे, डीप स्टडी करानी पड़ेगी, सीधी बात ये है।
जी करवानी जी। उसमें भी निगेटिव मार्किंग का एक अपना रोल होता है, लोग बच्चे जो उससे डरते भी हैं, कितना रोल है उसका और उससे कैसे बचा जाए, मतलब वो कितना खतरनाक है या आ, उसको साथ में रह के बहुत इजीली सॉल्व किए जा सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। उसके पीछे का देखो मैं आपको बताऊं, सब्जेक्ट डिसाइड करना पड़ेगा आपको कि कौन से स्कोरिंग है।
हम्म
पहले तो ये टारगेट कीजिए कि आपकी खुद की स्ट्रेंथ क्या है, क्या आप एडवांस को क्वालिफाई करने के लायक हैं।
हम्म हम्म
अगर फैमिली को, आपको और टीचर को ये लगता है कि हम कर सकते हैं, ये तभी लग पाएगा जब आप करने के लायक होंगे।
हम्म हम्म
पहली बात, यदि आप एडवांस क्वालिफाई करने के लायक हैं देन इस बात पर बात खत्म इसीलिए हो जाती है क्योंकि वो बच्चा फिर अपने आप से डिसाइड करता है कि मुझे कौन सा क्वेश्चन छोड़ना है और कौन सा क्वेश्चन नहीं छोड़ना।
बहुत बढ़िया।
लेकिन यदि उसका लेवल केवल मेंस के लायक है, वो जेई मेंस देना चाहता है, तब ये बात मुद्दे की है, क्योंकि वहां एक एक नंबर डिफाइन करता है कि आप एनआईटी तक पहुंचोगे या नहीं पहुंचोगे।
हम्म। हम्म। एक एक नंबर या नहीं जी।
तब केमिस्ट्री जैसा एग्जाम, जैसे केमिस्ट्री में आपको बता दूं, मैं पढ़ाता हूं, सबसे ज्यादा स्कोरिंग है।
हम्म।
बच्चों को लगता भले ही ऐसा है कि केमिस्ट्री टफ है, लेकिन केमिस्ट्री स्कोरिंग है। मैथमेटिक्स की आपको प्रोसेस की है, आपके पास फॉर्मूले हैं, आप उससे जाइए, सीधे आंसर आ गया तो टिक कीजिए।
जी।
यानी मैथ्स और केमिस्ट्री इन दो में डाउट होने के चांसेस कम होते हैं।
बिल्कुल, आपने केमिस्ट्री का जिक्र किया, आप पढ़ाते हैं केमिस्ट्री।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
केमिस्ट्री में रासायनिक प्रतिक्रियाएं होती है, उन, उनको बड़ा स्टडी करना पड़ती है।
बहुत।
कई कई बच्चों को थोड़ा सा मुश्किल लगता है वो।
लेकिन मैं हकीकत बता दूं, इस कार्यक्रम के बाद आप भी सर्च करके देखना या मैं आपको एक लिंक भेजूंगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं जिस तरीके से ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की रिएक्शंस को पढ़ाता हूं, शायद ही पढ़ाने वाले तो और भी अच्छे हैं, एक से एक पढ़े, लेकिन मैं भरोसे के साथ कह रहा हूं कि बहुत अच्छे टीचरों में मेरा नाम आएगा।
जी। हम्म।
इतनी शानदार शानदार ट्रिक्स बना करके जो मेरी खुद मेड होती हैं, मैं ही उनको खुद बना रहा होता हूं, क्योंकि मैंने कहा ना कि जहां ना पहुंचे रवि वहां पहुंचे कवि।
अच्छा। जी जी।
आ, मैं उन रिएक्शनों के एक थ्योरी गढ़ता हूं, खुद ही एक स्टोरी बनाता हूं और उस स्टोरी के माध्यम से बच्चों को याद करा रहा होता हूं। बच्चे खुद एग्जाम के बाद आके बोलते हैं कि सर मैं एग्जाम हॉल में बैठा था तो जैसे ही ये रिएक्शन आई उसके बाद मुझे आपकी स्टोरी याद आई तो मैंने उस रिएक्शन को लिखा।
क्या बात है सर, क्या बात है।
जैसे कई, जैसे एक हुंसडीकर है, तो हुंसडीकर के बारे में मैंने बच्चों को पढ़ाया कि bromine in beaker is called Hunsdiecker.
हम्म। हम्म।
तो अब ब्रोमीन इन बीकर, अब किसके पीछे की स्टोरी है कि बीकर क्या है, ब्रोमीन क्या है, तो जब मैं क्लास में बताता हूं तो बच्चों को ये क्लियर हो जाता है।
क्या बात है सर। जी जी। हम्म। हम्म। जी, जैसे कि आपने पहले बताया था कि इतना रोचक बना दो कि उस सब्जेक्ट में जो बोरिंग लगने वाला है वो इंटरेस्टिंग लगने लग जाए।
बिल्कुल बिल्कुल वही इंटरेस्ट है, यही उद्देश्य है, यही उद्देश्य है।
बहुत बढ़िया बात आपने कही। मुस्कान, आपका फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है? फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथ्स है, और वो क्यों है?
सर मेरा फेवरेट सब्जेक्ट केमिस्ट्री और मैथ्स है।
हम्म।
केमिस्ट्री में सर ट्रिक बेस से पढ़ाते हैं जिससे केमिस्ट्री बहुत इजी लगती है, और मैथ्स अगर अपन करते हैं तो उसमें मन लग जाता है,
हम्म।
मन लग जाता है।
और अ, अगर कोई डाउट जाता है तो सर से क्लियर कर लेते हैं, या फिर यूट्यूब पे भी आजकल बहुत चैनल हैं, एक सर से नहीं हम हज़ार सर से पढ़ सकते हैं।
हम्म। सत्यन जी, आपसे जानना चाहूंगा, टेक्निकल एजुकेशन कितना इंपॉर्टेंट है, टेक्नोलॉजी का भारत में और खासकर डेवलपमेंट कंट्री, तो कितना योगदान मानते हैं और कितनी जरूरी है ये?
बिल्कुल जरूरी है सर। आज जिस तरीके से दुनिया बढ़ रही है, जैसे कहा गया था कि उन्नीसवीं सदी अमेरिका की थी, बीसवीं सदी चाइना की थी, निश्चित तौर पर इक्कीसवीं सदी भारत की है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म। हम्म। हाँ, हमारी है क्या? हम्म।
और उसके पीछे का कारण सिर्फ और सिर्फ इतना सा है कि आज टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट भारत में तेजी से हो रहा है।
तेजी से, जी।
आज हम दक्षिणी ध्रुव पर चंद्रमा पर जाकर खड़े हुए हैं तो केवल और केवल टेक्नोलॉजी की वजह से।
आज अपना आदित्य एल वन में है, एकदम सूरज के करीब है, तो केवल टेक्नोलॉजी की वजह से। कोरोना जैसी महामारी में आप देखिए, वैक्सीन का निर्माण भारत कर पाया, पूरे विश्व में बांट पाया, तो वो भी टेक्नोलॉजी की वजह से।
हम्म।
कोरोना में सब कुछ थम गया था, लेकिन बच्चे घर बैठ के पढ़ पा रहे थे, वो भी केवल और केवल टेक्नोलॉजी की वजह से। आज हम और आप बात करके लोगों तक पहुंच पा रहे हैं, ये भी टेक्नोलॉजी की वजह से। मुझे नहीं लगता कि दुनिया का ऐसा कोई भी फील्ड है जहां टेक्नोलॉजी अपना योगदान नहीं दे सकती।
जहां
और आज के युग में बिना टेक्नोलॉजी के आगे बढ़ना मुझे लगता है कल्पना के परे संभव नहीं।
बहुत जी आपने सही कहा सत्यन जी, टेक्नोलॉजी बहुत ज़रूरी है और उसी में हम भारत जो है प्रगति करेगा आगे और आने वाला समय भारत का है निश्चय।
बिल्कुल बिल्कुल।
और सत्यन जी, बंसल ग्रुप का योगदान आप एजुकेशन फील्ड में किस तरह से देखते हैं?
एजुकेशन क्या सर, मैं भोपाल में एंट्री मारता हूँ, भोपाल में रेलवे स्टेशन पर उतरी है आप कमला <laughs> रानी कमलापति पे, वहीं से आपका योगदान शुरू हो जाता है। वो है। उसके बाद में मतलब एजुकेशन में तो योगदान है ही, प्लस मुझे नहीं लगता कि ऐसा भोपाल में ढेर सारे ऐसे फील्ड हैं, मेडिकल में आपका अच्छा योगदान है। आप इस इतना प्यारा स्टूडियो बना करके देश की बात और समाज की बात करते हैं, ये स्टूडियो के माध्यम से, चैनल के माध्यम से भी आपका योगदान है। प्लस एजुकेशन में शानदार इसीलिए कहूँगा क्योंकि मैंने बंसल कॉलेज को भी विजिट किया है, मैंने वहाँ जाके पोइट्री पढ़ी है, मैंने पोइट्री पढ़ने के साथ साथ वहाँ के डिपार्टमेंट को देखा है और पूरी कॉलेज को भ्रमित किया है। मैंने और भी कॉलेजों में पोइट्री पढ़ी है, लेकिन जो माहौल बंसल कॉलेज में है, मैं भरोसे से कह रहा हूँ बहुत कम कॉलेजों में देखने को मिलता है और बहुत अच्छा नेक काम कर रहे हैं आप।
जी बिल्कुल। कुछ आखिरी संदेश हमारे पेरेंट्स को देना चाहेंगे आप, और बच्चों के लिए भी खासतौर?
संदेश में सिर्फ इतना सा ही कहूँगा कि बिल्कुल बिल्कुल कि बच्चों पर अब जमाना बिल्कुल बदल गया है, इसमें प्रेशर ना दें, उनकी योग्यता को जज करें कि वो किसमें अच्छा कर सकते हैं, फिर उस बच्चे को उसी में लेके जाएं।
हाँ
अब हर बच्चा इंजीनियर और डॉक्टर ही बस बनेगा, ये जमाना चला गया है, मल्टी टैलेंटेड का जमाना है। बच्चे के अंदर उसकी प्रतिभा को खोजिए और उस पर काम कीजिए। और रिजल्ट आने वाले हैं कुछ समय बाद, अभी पेपर चले तो रिजल्ट भी आएंगे।
जी
रिजल्ट के बाद बच्चों के जो भी रिजल्ट आता है उससे संतुष्ट रहें।
हम्म
पेरेंट्स से मेरा हाथ जोड़कर निवेदन है कि उनके ऊपर बिल्कुल भी प्रेशर देने की जरूरत नहीं है, उन्हें फ्री हैंड छोड़िए, जो बन रहा है उसको एकदम स्वीकारिए और आगे भी अच्छा होगा।
बहुत बढ़िया जी जी
क्योंकि एक एक परीक्षा में मान लो वो गलती से कुछ कम भी करता है तो इसका कतई मतलब नहीं है कि जिंदगी की हर परीक्षा में वो कम करेगा, क्योंकि बहुत अच्छा करे।
हम्म हम्म बिल्कुल। जिंदगी में तो बहुत सारी परीक्षाएं और वो एक के बाद एक पास करती जानी है। एक आध में फेल हो जाए तो कोई बात नहीं, पेरेंट्स अपने बच्चे के साथ हमेशा हर वक्त खड़े रहे और संवाद बना रहे।
बिल्कुल बिल्कुल, कोई बात नहीं, खड़े रहे, वही वही यही मेरा सबसे निवेदन है।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया सत्यन जी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया मुस्कान जी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ आने के लिए और खास तौर।
बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।